हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पर। इस चैनल पर हम आपके लिए मेहंदी से रिलेटेड हेयर स्टाइल, मेकअप और भी बहुत सारे वीडियो लेकर आते रहते हैं। आज हम आपके लिए मेहंदी के डिज़ाइन लेकर आएंगे और आपको कुछ मेहंदी के बॉर्डर बताएंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बेसिक से कुछ बॉर्डर बताएंगे। अगर आप न्यू बिगनर हैं, आपको मेहंदी लगाना नहीं आता है और आप सीखना चाहते हैं तो हमारे ये वीडियो आप पूरी एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर आए हैं और अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, हम जब भी न्यू वीडियो लेकर आएंगे उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। तो अच्छा बताइए, आप में से किन लोगों को मेहंदी लगाने का शौक़ है और किन लोगों को मेहंदी लगाना नहीं आता है? आप चाहते तो हैं मेहंदी लगाऊं, पर आपको मेहंदी लगाना नहीं आता है, तो कोई बात नहीं, आपको मैं आज इस वीडियो में कुछ बेसिक से बॉर्डर के डिज़ाइन बताऊंगी। आप इन बॉर्डर के डिज़ाइन को ट्राई कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप अपने हैंड्स पर प्रैक्टिस करें, कॉपी पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। इन डिज़ाइन को बनाकर एक दिन आप ज़रूर मेहंदी अच्छी लगा लेंगे। अगर आप चाहते हैं, जैसे शादियों का सीज़न चल रहा है, आप अगर आपके रिलेटिव्स में किसी की शादी है, आपकी शादी है या फिर किसी की भी शादी है, गली मोहल्ले में शादी है, तो आज से आप प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपने एक दो लोगों के को मेहंदी लगा ही लेनी है। तो ये बेसिक से डिज़ाइन है, इजी भी है। आपको सिंपली पहले स्टार्टिंग में सिर्फ लाइन ड्रॉ करनी आनी चाहिए। अगर आपको आप एक दो डिज़ाइन भी सीख लेते हैं, आप उन्हीं डिज़ाइनों में से नए डिज़ाइन बना सकते हैं। जिस तरीके से ये देखिए, इसमें हमने बस लाइनें लगानी है, सिंपल सीधी सीधी लाइनें लगानी है। फिर आपने कुछ छोटी कुछ बड़ी लाइनें लगानी है। जिस तरह से हम यू यू बनाते हैं, इस तरह से आप यू यू बनाकर भी लाइनें बना सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बन जाता है। हम पत्तियां बना सकते हैं, जिस तरह से हम पत्तियां बनाते हैं।
हम जिग जैग करके भी डिज़ाइन बना सकते हैं। को जो भी अच्छा लगे आप उस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। आप स्टार्टिंग अगर कर रहे हैं, आपको मेहंदी लगाना बिल्कुल भी नहीं आता है, तो सबसे पहले आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मैं कहाँ से शुरुआत करूँ। आप कुछ भी करिए, मेहंदी की कीप लीजिए, अपने हाथों पर ट्राई कीजिए, सीधी लाइनें ड्रॉ कीजिए, क्रिस क्रॉस कीजिए, डब्बे बनाइए। आप स्टार्टिंग में आप छोटे छोटे से डब्बे बना सकते हैं, इस तरह से पत्तियाँ बना सकते हैं। आपको you we बनाना तो आता ही होगा, स्कूल में आपने सीखा होगा। उस तरीके से भी आप बहुत सारे अच्छे अच्छे डिज़ाइन बना सकते हैं, कुछ क्रिएटिव कर सकते हैं। इस तरह से आप सीधी लाइनें ड्रॉ करके फिर बीच में डॉट डॉट लगा सकते हैं। इस तरीके से मेहंदी अगर आप लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी लगेगी, अच्छी फिनिशिंग आएगी। स्टार्टिंग में अगर आप न्यू बिगनर हैं, आप स्टार्टिंग में प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपके हाथों में थोड़ी सी सफाई नहीं होगी। कहने का मतलब आप मेहंदी तो लगाएंगे लेकिन फिनिशिंग नहीं आएगी। मगर घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप रोज़ प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत मेहंदी भी लगाना सीख जाएंगे। इस तरीके से आप बना सकते हैं, आप फ्लावर बना सकते हैं छोटे छोटे, आपने स्कूल में तो बनाए ही होंगे। और आप में से किन किन ने ड्राइंग की हुई है बचपन में? ड्राइंग का तो सबको शौक़ होता है बचपन में। तो इस तरह से आप छोटे छोटे फ्लावर बना सकते हैं मेहंदी से। आपको सबसे पहले कीप चलाना आना चाहिए। कीप चलाना तो आता ही होगा। आप में से किनको कीप चलाना नहीं आता? अगर नहीं आता तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको कीप चलाना भी सिखा दूंगी। इस तरह से आपको मेहंदी फिल कर लेनी है। ये भी फ्लावर है। इस तरह से आपने पत्तियां बनानी है। इससे पहले भी मैंने मेहंदी के कुछ डिज़ाइन आपको बताए हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे अभी तक, हमारी प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो भी देख सकते हैं। जैसे शादियों का सीज़न चल रहा है, अगर आप एक दो लोगों के भी मेहंदी लगा लेते हैं, अगर आपकी फैमिली में है, रिश्तेदारों में है, गली गुआंढ में है, तो आप बच्चों के भी लगा सकते हैं, अपने हाथ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। उससे पहले आपने ऐसा नहीं करना, आपको मेहंदी लगानी नहीं आती और आप ब्राइडल के लगा लें मेहंदी, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि उसके लिए ये दिन बहुत ही खासम खास होता है। वैसे तो सभी के लिए खास होता है, लेकिन अगर आप अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपने कोशिश करनी है जब तक आपको मेहंदी लगाना अच्छे से ना आ जाए, आप खुद पर प्रैक्टिस करें, अपनी छोटी बहन पर प्रैक्टिस कर सकते हैं, हाथों पर लगाकर अपने मम्मा के लगा सकते हैं। जब आप ट्रेन हो जाए तो आप किसी के भी प्रैक्टिस के तौर पर लगा सकते हैं। आप चाहे स्टार्टिंग में फ्री में लगाएं, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगी उतना जल्दी आपको मेहंदी लगाना आएगा। ये देखो कितनी सिंपल बॉर्डर की डिज़ाइन है, और जब आप इसे लगाएंगे, बॉर्डर बनाएंगे, आप इसको कलाई में लगा सकते हैं, बाजू में लगा सकते हैं। इस तरह से ये जो बॉर्डर है ये बहुत ही अच्छा लगता है। ये सिंपल है बिल्कुल, आपने सीधी सीधी लाइनें बनानी है, सेंटर में आपने डब्बे बनाने हैं। और अभी तक आपने अगर हमारे ब्राइडल की वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो भी देख सकते हैं। हमने आपको ब्राइडल किट में कौन-कौन सी चीज़ें हमें रखनी चाहिए वो बताया हुआ है उस वीडियो में। ये भी इतना आसान है, आप ऊपर नीचे आपने डॉट डॉट लगाने हैं, लाइनें ड्रॉ करनी है और उसको बीच में फिल कर देना है। ये अगर आप दो चार बॉर्डर के डिज़ाइन भी सीख लेते हैं, उनकी रोज़ रोज़ प्रैक्टिस करते हैं, उसमें से ही आपको कई सारे न्यू डिज़ाइन मिल जाएंगे। स्टार्टिंग में आप सीधी सीधी लाइनें ड्रॉ करना सीखिए, डब्बे बनाना सीखिए, डॉट डॉट लगाना सीखिए, पत्तियां बनाना सीखिए। सबसे ज़्यादा जो डिज़ाइन में यूज़ होती हैं वो लाइंस ही यूज़ होती हैं, डॉट डॉट यूज़ होते हैं, फ्लावर यूज़ होते हैं, पत्तियां यूज़ होती हैं। ये देखिए कितना सिंपल है, हार्ट शेप तो बनानी आती है सभी को। ये हार्ट शेप बनाकर आप उसमें फिल कर सकते हैं। ये पत्तियां बनाई हुई हैं। इस तरह से हम और भी आपको डिज़ाइन बताते रहेंगे आने आगे आने वाली वीडियो में। आपको इनमें से जो भी डिज़ाइन अच्छे लगे हों, इजी लगे हों, आप उनकी रोज़ प्रैक्टिस कीजिए।
जो आपको लगता है कि ये मैं ईज़िली बना सकती हूँ, आप उनकी प्रैक्टिस कीजिए। जो आपको थोड़े मुश्किल भी लगते हैं बनाने, आप उनकी भी प्रैक्टिस कीजिए। आप इनमें से कोई भी पाँच या दस डिज़ाइन चुन सकते हैं, बॉर्डर के डिज़ाइन चुन सकते हैं। उनकी रोज़ प्रैक्टिस कीजिए, धीरे धीरे हर रोज़ आप एक दो तीन बॉर्डर भी बनाना सीख जाएंगे तो आप महीने में कितने सारे बॉर्डर सीख सकते हैं। इसी तरह से आप कुछ ही महीनों में अच्छी से मेहंदी लगाना भी सीख जाएंगे। आप इस तरीके से पहले अगर आपको बिल्कुल भी डिज़ाइन बनाने नहीं आते तो आप कॉपी पर ट्राई कर सकते हैं, उनको किस तरह से बनाएं, पेंसिल से बना सकते हैं, मेहंदी से बनाना सीख सकते हैं, अपने हाथों पर बना बना कर चेक कर सकते हैं। आजकल तो शीट्स भी चलती हैं, आपको ईज़िली शीट्स मिल जाएंगी, उसमें हैंड बना होता है, आप उस पर भी ट्राई करके सीख सकते हैं मेहंदी लगाना। आप, आपको इनमें से कौन से डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आए हमें ज़रूर बताइएगा। आगे हम आपके लिए और अच्छे अच्छे डिज़ाइन लेकर आते रहेंगे और अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चाहते हैं कि हम जब भी कोई वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, उस वीडियो के बारे में आपको सबसे पहले पता लगे, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे क्या होगा, हम जब भी कोई भी न्यू वीडियो डालेंगे उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। इसके अलावा हमने हमारे इस चैनल पर ब्यूटिशियन से रिलेटेड हेयर स्टाइल, मेकअप और बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो डाली हुई है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो आप चाहते हैं देखना, सीखना, तो आप हमारे वो वीडियो भी देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अच्छे अच्छे से कमेंट भी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप इसी तरह से हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा अपनों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। अपना कीमती समय हमें देने के लिए, वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप यूं ही हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा अपनों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। Thank you so much.